आज की वीडियो होने वाली है आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं कुछ ऐसे इंपोर्टेंट हाईवे आईएरसी कोड्स जो की हर एक स्टूडेंट को पता होने चाहिए जो अपना करियर ऐसा हाईवे डिजाइन इंजीनियर सोचता है या फिर देखता है तो सबसे सबसे पहले हम बात करेंगे रोड मैनियोừa तो सब्सकि बात करेंगे रोड मैनियुलस कि रोड मैनियों में के प्रची घेख आज किया गया है जैसे कि आपका ल्ड दिं मैयनजल और सें़िसके लिए हम यूज करते हैं ऑ यहज एस्टीएटी गशाह करी करते हैं IRC SP 87 4 आता है आपका Expressways जिसके लिए हम यूज करते हैं IRC SP 99 एंड लास्ट वन इस Hill Road Manual Hill Roads के लिए हम यूज करते हैं IRC SP 48 तो अब हमने बात कर लिए Manuals की अब हम डिसकुस करेंगे Geometric Design के Code Geometric Design में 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 दो two codes use होते हैं पहला होता है आपका Horizontal Curve के लिए and second one is for Vertical Curve. Horizontal Curve के लिए हम यूज करते हैं IRC 38 and second है आपका Vertical उसके लिए हम यूज करते हैं IRC SP 23 तो अब हमने डिसकुस के लिए Geometric Design के अब हम बात करेंगे Pavement Design के Code. Pavement जैसे कि आपको पता है वो ताइप के हमने पढ़ी है Flexible Pavement and Rigid Pavement. Flexible Pavement के लिए हम यूज करते हैं IRC 37 and Rigid Pavement के लिए हम यूज करते हैं IRC 58. अगर आपने अभी तक सिविल प्रोड़जी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सिविल प्रोड़जी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए so that मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी. So next coming to traffic sign and road marking. Traffic sign और road marking के लिए हम कौन से codes यूज करते हैं? कौन से IRC codes यूज करते हैं? First आता है आपका IRC 67 जो की हम यूज करते हैं traffic sign के लिए. Next is IRC 35 that is for road markings. इसके बाद हम बात करते हैं highway drainage की. तो drainage के लिए मेलनी हम दो codes यूज करते हैं urban और non-urban areas के लिए. So सबसे पहले आपका non-urban highway drainage के लिए हम यूज करते हैं IRC SP 42 and next is for urban highway drainage जिसके लिए हम यूज करते हैं IRC SP 50. इन codes के अलावा कुछ ऐसे codes हैं जो कि एक highway design engineer को पता होने चाहिए हैं जिसमें से कि आपका first of all आता है moth specification for road and bridges. इसको हम commonly बोलते हैं moth orange book. ये बहुत important book होती है जिसमें आप road और bridges की specifications के बारे में बढ़ते हैं. next one is IRC 65. IRC 65 होता है आपका traffic road trees के बारे में यानि कि इसमें road trees के बारे में हम पढ़ते हैं इसमें उसकी study होती है. next one आता है आपका IRC 8. IRC 8 होता है आपका highway kilometer stone. अब इस वीडियो के साथ मैंने आपको जितने भी IRC codes बताएं वो सभी बहुत important हैं. अगर आप future में अपना highway design में अपना future देखते हैं तो आपको इन courts की study करनी पड़ेगी अच्छे से और इनको कैसे apply करते हैं highway design में वो भी आपको पता होना चाहिए. साथ ही साथ अगर आपने आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो मैं अपने description box में इस वीडियो के description में उसका link दे दूँगी आप जाके उसे download करके पढ़ सकते हैं. Thank you.